इंडियन प्रीमियर लीग में सुपर संडे के दिन दर्शकों को एक रोमांचक मैच देखने को मिला, जब किंग्स इलेवन पंजाब और दिल्ली कैपिटल्स के बीच मुकाबला टाई हो गया। मैच में दिल्ली के मार्कस स्टोइनिस की मात्र 21 गेंदों पर 7 चौके और 3 छक्कों की मदद से बनी 53 रन की विस्फोटक पारी के दम पर 20 ओवर्स में 8 विकेट पर 157 रन का चुनौतीपूर्ण स्कोर बनाया गया, जबकि पंजाब ने भी 20 ओवर में 8 विकेट पर 157 रन बनाए और मैच टाई हो गया। मैच का फैसला अब सुपर ओवर पर चला गया था, जिसमें दिल्ली ने आसानी से जीत हासिल कर ली। मैच के बाद पूर्व क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग ने अंपायर के उस फैसले पर गुस्सा जताया जिसमें रन पूरा होने के बाद उसे शॉर्ट रन करार दे दिया गया था। मैच के अंपायर नितिन मेनन के फैसले पर सहवाग ने गुस्सा करते हुए ट्वीट कर लिखा, निकोलस पूरन का तो 2 बार चूरन निकाल दिया, लेकिन मैं मैन ऑफ the match की चॉइस से सहमत नहीं हूं। जिस अंपायर ने ये शॉर्ट रन दिया है वह मैन ऑफ the match होना चाहिए था। ये शॉर्ट रन नहीं था और इसी ने मैच में अंतर पैदा किया।